नमस्कार मित्रों, आज हम जानेंगे ba 1st year में राइट का अधिकार जो हमारा आता है, राइट का चैप्टर है। राइट एक अपने आप में कॉन्सेप्ट वाला थीम दे रखी है आपके ba 1st year में, तो इसे ज़रा समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए अधिकार होते क्या हैं, तो देखिए अधिकार का अर्थ है अपना दे, यानी कि अपना हक, अपना हक हासिल करना, यानी कि किसी व्यक्ति का मनुष्य, नागरिक, व्यक्ति या किसी समूह का सदस्य आदि होने पर आधार पर जो हक बनता है उसे प्राप्त करना ही अधिकार कहेंगे। यहाँ पर अधिकार कह रहे हैं, अधिकार क्या है, एक देय है। देय का मतलब एक हक है जो हासिल करना है, यानी कि किसी व्यक्ति का, मनुष्य या मनुष्य का या नागरिक का, व्यक्ति या किसी समूह का सदस्य आदि होने पर जो मनुष्य, जो व्यक्ति है वो किसी का मनुष्य का होता है या नागरिक के रूप में होता है या व्यक्ति या समूह के अंदर होता है, और उसके आधार पर वो हक बनता है उसे, और उसी हक को वो प्राप्त जब करता है वही आपका अधिकार है। जब हम व्यक्ति और राज्य की परस्पर संबंध की बात करते हैं तो दो बातें सामने आती हैं। पहली, व्यक्ति को राज्य से क्या प्राप्त होना चाहिए। दूसरी, देखो पहले कह रहे हैं कि मतलब कि व्यक्ति को राज्य से क्या प्राप्त होना चाहिए, दूसरी व्यक्ति को राज्य के लिए क्या करना चाहिए। बहुत ही अच्छा कंटेंट है, जरा अच्छी तरह समझिए। कह रहे हैं कि व्यक्ति और राज्य के परस्पर संबंध की बात करते हैं, दो बातें सामने आती हैं जब व्यक्ति और राज्य के संबंध में कि व्यक्ति को राज्य से क्या प्राप्त होता है, मतलब कि जो व्यक्ति है उसको क्या मिल रहा है राज्य से। दूसरा, व्यक्ति को राज्य के लिए क्या करना है, व्यक्ति ऐसा क्या कर्म करे कि जिससे राज्य का भला हो या राज्य के लिए वो काम का रूप हो एक। तो पहला इन्होंने कहा है व्यक्ति को राज्य से क्या प्राप्त होना चाहिए और व्यक्ति को राज्य से क्या करना चाहिए, व्यक्ति को राज्य के लिए क्या करना चाहिए, सॉरी, व्यक्ति को राज्य से अधिकार प्राप्त होना चाहिए। व्यक्ति को क्या होना चाहिए, राज्य से अधिकार प्राप्त होना चाहिए तथा व्यक्ति को राज्य के लिए अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। वाह क्या बात है, मतलब कि यहाँ पर बात कही गई है व्यक्ति को राज्य से अधिकार प्राप्त होना करना चाहिए या अधिकार प्राप्त होना चाहिए, और व्यक्ति को क्या देना चाहिए, राज्य के लिए कर्तव्य का पालन करना चाहिए। अधिकार और दायित्व समान नहीं है। अब देखिए पहले हम समझते थे कि अधिकार और दायित्व थोड़े थोड़े एक ही हैं, पर ये समान नहीं है, लेकिन फिर भी इनमें संबंध है। जब भी आप कोई ऐसा काम करते हो जिसे कानून का अधिकार आपके पास है, जैसे हम कह सकते हैं कि कानून का अधिकार आपके पास है, तो अन्य लोगों का यह दायित्व, या दायित्व का दूसरा शब्द हम कर्तव्य बोल, कर्तव्य भी बोल देते हैं, जैसे ड्यूटीज़ बोलते हैं इंग्लिश में, यह दायित्व बनता है कि वे आपको यह काम करने दें। मान लो भाई आपको जो है का, कानून का अधिकार आपके पास है कि आप कानून पढ़ रहे हो या मतलब कि कानूनी कार्रवाई कर रहे हो। यार जनता उस काम को करने दे आपको तो वो क्या हो जाएगा, वो कर्तव्य हो जाएगा। और आपके पास अधिकार क्या है कि कानून का अधिकार आपके पास है। तो थोड़ा सा समझ गए होगे कि मतलब कि अभी हमने ऊपर क्या जाना कि भाई कर्तव्य क्या है, मतलब कि दायित्व क्या है, मतलब कि किसी दायित्व जो होता है अन्य से संबंध ज़्यादा रखता है, सेकेंडरी प्रेफरेंस रखता है, पर्सनल प्रेफरेंस नहीं होता है दायित्व में कभी भी। इस बात का विशेष कर ध्यान रखना। एक अन्य विचारधारा के अनुसार राज्य कभी अधिकार नहीं देता। क्या कह रहा है दोस्तों कि राज्य कभी अधिकार नहीं देता, केवल राज्य तो उन्हें मान्यता देता है अधिकारों को, तथा सरकार कभी अधिकार प्रदान नहीं करती, वे सिर्फ उन्हें संरक्षण प्रदान करती है। बहुत अच्छी बात है, मतलब कि जो अधिकार है वो देती थोड़ी है सरकारें, नहीं ना, केवल उन्हें सुरक्षा देती हैं, उन्हें कि वो बचे रहे, उनके अधिकार बने रहे। अन्य शब्दों में अगर देखें, वे दावे जो स्वभावत स्वभावत सामाजिक हैं, सिर्फ वही अधिकार हैं। कह रहे हैं कि मतलब कि वे दावे हैं जो सामाजिक होते हैं, जो दावे सामाजिक होते हैं वही अधिकार हैं। बोशांग कहते हैं अधिकार के बारे में, अधिकार समाज का मान्यता प्राप्त और राज्य द्वारा लागू किया गया एक दावा होता है। ठीक है, अब देखिए मित्रों, आप ये में जब आ चुके हो तो यार ऐसे ऐसे जब वो लिखोगे, हम कह सकते हैं कोटेशनों का यूज करोगे, जब ही तो आपको अंक मिलेंगे। अब आप उससे बिल्कुल लिखो नहीं तो यार कैसे बात बनेगी। अब यहाँ देखिए, बोशांग के अनुसार अधिकार समाज द्वारा मान्यता प्राप्त और राज्य द्वारा लागू किया गया एक दावा होता है। अब लास्की क्या कहते हैं, लास्की कह रहे हैं अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतः व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास नहीं कर सकता। कह रहे हैं कि लास्की कहते हैं कि अधिकार जो हैं सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं, अगर व्यक्ति को अभाव में कमी कर दें या अभाव ना, मतलब कि अधिकारों में अभाव कर दें या अभाव अधिकारों को ना दें तो व्यक्ति अपना क्या नहीं कर पाएगा, अपना सर्वांगीण विकास नहीं कर पाएगा। सर्वांगीण विकास का मतलब होता है मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से अपना विकास नहीं कर पाएगा। आपकी अगला अगली थ्योरी है अधिकारों की थ्योरी, यानी कि अधिकारों का जो सिद्धांत है वो क्या है। तो हमारा पहला सिद्धांत है प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, दूसरा है कानूनी अधिकारों का सिद्धांत, अगला है ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत, अगला है नैतिक अधिकारों का सिद्धांत या इसे आदर्शात्मक अधिकारों का सिद्धांत भी कहते हैं, अगला है अधिकारों की समाज कल्याण संबंधी धारणा यह सिद्धांत, अगला है आपका समकालीन उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत, सातवां है अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत। तो हम पहले जानेंगे प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत। प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत में 18वीं शताब्दी में ही यूरोप में एक विचार प्रचलित हो रहा था, व्यक्ति को प्रकृति से कुछ अधिकार मिलते हैं। इस सिद्धांत में प्रमुख समर्थक जॉन लॉक ने घोषणा की है कि व्यक्ति कुछ जन्मजात अधिकार के साथ पैदा होता है, अर्थात यह अधिकार समाज अथवा राज्य पर निर्भर नहीं होते। कह रहे हैं कि मतलब कि उसे जन्म से ही कुछ अधिकार मिल जाते हैं जो जिस पर समाज और राज्य निर्भर हो ही नहीं सकता कभी। प्राकृतिक अधिकारों का स्रोत प्राकृतिक कानून माना जाता है।
यह सिद्धांत हॉब्स, लॉक और रूसो ने सामाजिक समझौते द्वारा प्रचलित किया है। इन विचारकों का विचार था कि राज्य की उत्पत्ति पहले व्यक्ति को प्रकृति से कुछ अधिकार प्राप्त थे। यहाँ पर कह रहे हैं कि मतलब कि पहले जो व्यक्ति थे उनको प्रकृति से कुछ अधिकार प्राप्त थे और राज्य की उत्पत्ति के बाद उसने समाज के सदस्यों ने, यानी कि उसने का मतलब किससे है, समाज के सदस्यों ने कुछ अधिकार समाज को सौंप दिए ताकि वह शेष अधिकारों की गारंटी ले सके, यानी कि सरकार को सौंप दिए। प्राकृतिक, क्यों सरकार गारंटी दे सके कि हाँ हम सुरक्षित रखवाएँगे आपके अधिकारों को, इसलिए तो चुनते हैं हम अपने सरकार के चयन। प्राकृतिक अधिकार कौन कौन से हैं, इन पर विभिन्न विचारकों के विचार अलग अलग हैं। हॉब्स हॉब्स केवल जीवन के अधिकार को ही प्राकृतिक अधिकार मानते हैं। कहते हैं मतलब कि लाइफ, राइट टू लाइफ, यानी कि राइट टू लाइफ का मतलब किससे है, जीवन का अधिकार। लाइफ को सर्वाइव करने के अधिकार को ही वो क्या मानते हैं, नेचर राइट मानते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं प्राकृतिक अधिकार मानते हैं। जॉन लॉक ने जॉन लॉक ने जीवन की स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार या जीवन के अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति के अधिकार को ही प्राकृतिक अधिकार की श्रेणी में रखा है। जॉन लॉक क्या कहते हैं प्राकृतिक अधिकारों के बारे में? देखो पहले तो हमने जाना था प्राकृतिक अधिकारों में हॉब्स क्या कहते हैं। हॉब्स कह रहे हैं केवल कि प्राकृतिक अधिकार में ओनली ऑन लाइफ जीने का, यानी कि जीवन जीने का अधिकार ही आएगा। परंतु जॉन लॉक उधर क्या कह रहे हैं, जॉन लॉक कह रहे हैं जीवन जीने के साथ साथ संपत्ति का अधिकार भी व्यक्ति को होना चाहिए और स्वतंत्रता का अधिकार भी होना चाहिए। इन्होंने अपने जॉन लॉक ने तीन प्रकार रखे हैं, या हम कह सकते हैं तीन अधिकार रखे हैं प्राकृतिक अधिकारों के अंतर्गत। और हॉब्स ने रखा था केवल एक जीवन जीने की जीवन जीने का अधिकार, और यहाँ पर जॉन लॉक कर रहे हैं जीवन जीने की, जीवन जीने का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति रखने का अधिकार जैसे अधिकारों को इन्होंने प्राकृतिक अधिकार की संज्ञा दी है। रूसो ने स्वतंत्रता और समानता के अधिकार को प्राकृतिक अधिकार के लिए प्राथमिकता दी है। रूस ने, रूसो ने स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार को प्राकृतिक अधिकार की संज्ञा दी है। अब देखिए सबका मत अलग अलग है। हमने पहले ही जाना था कि रूसो, लॉक और हॉब्स ने जो है अधिकारों को ज़्यादा प्रचलित किया है। तो रूसो कह रहे हैं प्राकृतिक अधिकारों के बारे में कि मतलब कि ये हवाई जहाज जाने की मनमोहक खुशबू आ रही है मित्रों, जरा टेंशन मत ले। अब देखिए रूसो ने स्वतंत्रता और समानता के अधिकारों को प्राकृतिक अधिकार के लिए प्राथमिकता दी है।
यानी कि रूसो ने किस पर जोर दिया कि स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार ही केवल प्राकृतिक अधिकार है। अब देखिए हम तीनों को एक अच्छी तरह देखते हैं। देखिए हॉब्स आपने ऊपर पढ़ा, हॉब्स ने क्या लिखा है? हॉब्स ने लिखा है कि मतलब कि जीवन का अधिकार ही केवल प्राकृतिक अधिकार है। जॉन लॉक कहते हैं कि हमारे तीन अधिकार प्राकृतिक अधिकार में आते हैं, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति प्राप्त करने का अधिकार। वहाँ पे रूसो कह रहे हैं प्राकृतिक अधिकार के अंदर केवल दो अधिकार आते हैं, स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार। यही तो कन्फ्यूज़न है कि इसमें तीन तीन व्यक्ति हैं, अब इसमें से कौन सा पढ़ना है, यही तो इसमें तो बच्चे टेंशन हो जाते हैं। इतनी घबराने की ज़रूरत नहीं है, पॉलिटिकल अपने आप में देखे जाए तो बहुत ज़्यादा आसान है, पर थोड़ी तन्मयता के साथ अच्छी तरह पढ़ने की आवश्यकता है। इन तीनों विचारकों का एक मत विचार है कि प्राकृतिक अधिकार वे अधिकार हैं जिनके लिए व्यक्ति, राज्य, समाज पर निर्भर नहीं, बल्कि राज्य की उत्पत्ति इन अधिकारों की रक्षा के लिए हुई है। देखो बहुत अच्छी पॉइंट कहा है यहाँ पर, कहना चाह रहे हैं, सॉरी, इन तीन विचारकों ने एक मत विचार दिया है, यानी कि कहने हैं कि मतलब इनका कहने का मतलब एक ही है कि प्राकृतिक अधिकार वह अधिकार है जिनके लिए व्यक्ति जिनके लिए व्यक्ति राज्य अथवा समाज पर निर्भर नहीं होता। व्यक्ति जो होता है इन अधिकारों के लिए राज्य पर या हम कहते हैं समाज पर निर्भर नहीं होता, डिपेंड नहीं होता किसी भी प्रकार से, बल्कि राज्य की उत्पत्ति इन अधिकारों की रक्षा के लिए हुई है। मतलब कि जो व्यक्ति है वो अधिकारों के लिए समा राज्य पर निर्भर नहीं होता है और राज्य की जो उत्पत्ति हुई है वो इनके अधिकारों की ही लिए ही हुई है। अगर हम प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना करें, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की, तो वो क्या है जरा समझिए। प्राकृतिक अधिकारों का जो सिद्धांत है उसकी आलोचना करते हुए व्यक्ति कह रहे हैं कि यदि व्यक्ति के अधिकार असीमित और निरंकुश हैं, यदि मतलब कि व्यक्ति के अधिकार पर कोई अंकुश नहीं है और अनलिमिटेड हैं, तो हम व्यक्ति और समाज का विरोधाभास से हल नहीं कर सकते। मतलब कि अगर हमें हल करना हो व्यक्ति और समाज के बीच कोई मामला है तो वो हल नहीं हो पाएगा अगर उसके अधिकारों पर रोक नहीं लगेगी या अनलिमिटेड उसके अधिकार होंगे। उदाहरण के लिए किसी अकाल की स्थिति में यदि एक व्यक्ति अनाज इकट्ठा कर लेता है और मांगने पर वह दूसरे को नहीं देता है तो इसकी वजह से दूसरे लोगों की जान जान के अधिकार का हनन हो सकता है। काफ़ी अच्छा उदाहरण दिया है कि मान लो किसी व्यक्ति अकाल की स्थिति हुई है और किसी कोई किसान है या कोई व्यक्ति है, उसके पास जो है बहुत सारा अनाज है, पर एक तरफ भूखे मर रहे हैं लोग और वो अनाज मांग रहे हैं तो वो व्यक्ति दे नहीं रहा है, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये विरोधाभासी तो स्थिति होगी, क्योंकि यार हमने उसे अधिकार असीमित दे दिए, उसके अधि उसकी कहीं लिमिट नहीं है अनाज रखने की। अगर अनाज रखने की उसमें लिमिट देते तो वो अनाज गरीब को काम आता, उसका पेट भरता। अब यहाँ पर अगला पॉइंट अगला पॉइंट नहीं है, अगला कहना चाह रहा है कि अर्थात यदि दो प्राकृतिक अधिकार आपस में टकरा जाएं तो उनके समाधान का कोई नियम नहीं है। मतलब कि अगर प्राकृ-, दो प्राकृतिक अधिकार आपस में अगर टकरा जाएंगे तो वो समाधान नहीं हो सकता। जैसा भी हमने ऊपर पढ़ा कि मतलब कि अ-, अगर व्यक्ति को तुमने देखो एक तरफ तो अधिकार दे दिया कि मतलब स्वतंत्रता का कि जितना मतलब वो गेहूं रखे, अगर एक तरफ वो अधिकार है कि एक को अपना जीवन जीने का अधिकार है, वो व्यक्ति भूखा है और वो मांग रहा है जिसके पास अनाज है तो वो दे, दे नहीं रहा है, तो स्थिति तो काफ़ी गंभीर हो गई ना। इस समाधान का कोई नियम ही नहीं है, कोई रूल ही नहीं है कि कैसे कर सकते हैं। यह अन्य आलोचना के आलोचना के अनुसार कोई भी अधिकार बिना किसी नियम अथवा कानून के नहीं हो सकता। कह रहा है कि अन्य आलोचना के अनुसार मतलब कि जो अन्य हमारे क्रिटिसिज्म हैं वो कहते हैं कि अधिकारों के बिना किसी नियम अथवा कानून के नहीं हो सकते। अगर अधिकार के बिना किसी नियम अथवा कानून का नहीं हो सकता। सामुदायिक विचारधारा के अनुसार अधिकार समाज कल्याण से प्रेरित होते हैं। सामुदायिक विचारधारा के अनुसार अधिकार किससे प्रेरित होते हैं? सामाजिक कल्याण से, यानी कि सोशल वेलफेयर से। परंतु प्राकृतिक अधिकार के सिद्धांतों ने अधिकारों को व्यक्ति के अंतर्निहित मानकर इन्हें राज्य और समाज से अलग कर दिया है। प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत यह मानकर चलता है कि अधिकार और कर्तव्य समाज से स्वतंत्र हैं। अधिकार और कर्तव्य क्या है? समाज से स्वतंत्र हैं। यह एक गलत धारणा है क्योंकि अधिकारों का सवाल केवल समाज और सामाजिक संदर्भों में ही पैदा होता है। कानूनी अधिकारों का सिद्धांत 19वीं शताब्दी में अगर हम अगला देखें कानूनी अधिकारों का सिद्धांत क्या कहता है, तो देखिए वो था आपका प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, वो था 18वीं शताब्दी में, यह है आपका 19वीं शताब्दी में कानूनी अधिकारों का सिद्धांत। कानूनी अधिकारों का सिद्धांत प्राकृतिक अधिकारों का स्थान कानूनी अधिकारों ने ले लिया है। कानूनी अधिकारों के सिद्धांत का मानना है कि अधिकार प्राकृतिक ना होकर राज्य की देन है। कि मतलब कि यहाँ पर कह रहे हैं कि कानून, अब देखिए धीरे धीरे क्या हो रहा है कि प्राकृतिक अधिकार का स्थान किसने ले लिया है? कानूनी अधिकार ने ले लिया है। फिर यहाँ पर कहते हुए बात कर रहे हैं कानूनी अधिकार के अंदर कि मतलब कि प्राकृतिक अधिकार ना होकर राज्य की देन है। मतलब कि जो प्राकृतिक अधिकार हैं वो वैसे अधिकार नहीं कि प्रकृति ने दिए, बल्कि वो राज्य ने दे रखे हैं उन्हें। इनका मानना ये है कानूनी अधिकारों वाले समर्थकों का। व्यक्ति की कोई भी मांग जब तक अधिकार नहीं बन जाती जब तक दूसरे उस राज्य निश्चित एवं सुरक्षित ना करें। मतलब कि क्या कहना चाह रहा है, व्यक्ति की कोई भी मांग तब तक अधिकार नहीं बनती जब तक राज्य उसे निश्चित एवं सुरक्षित ना करे। जब तक अगर जब उसे राज्य सुरक्षित कर देगा, सुनिश्चित कर देगा कि हाँ आपको ये अधिकार दे रहे हैं, तो जब ही वो अप्लाई होगा। मान लो भाई ये है कि मुस्लिम, तुम देख रहे होगे नागरिकता बिल जो है उसका विरोध चल रहा है। अब मुसलमान, अगर हम ये कह दें कि मतलब कि मुसलमानों के लिए अधिकार है कि मुसलमान भी नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, विदेशी से, विदेश से जो आए हुए मुसलमान हैं वो भी नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, परंतु यहाँ पर देखिए वो नागरिकता प्राप्त कब करेंगे? जब उन्हें क्या करेगा राज्य जो है वो सुरक्षित करेगा उनका, उन्हें वो अधिकार देगा, वरना वो जब तक खुद वो उसका अपोज करते रहेंगे, विरोध करते रहेंगे, आंदोलन चलते रहेंगे। जिस प्रकार से आप देख ही रहोगे हालत किस प्रकार से हो, हो रही है कैब के विरोध में, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल 2019 के बारे में। इस सिद्धांत का स्पष्टीकरण और व्याख्या हमें बेंथम और ऑस्टिन तथा अन्य कानून शास्त्रियों के विचार में मिलती है। हम तुम्हें पता होना चाहिए हम पढ़ क्या रहे हैं। देखिए मित्रों, हम पढ़ रहे हैं अधिकारों के सिद्धांत के बारे में, जो हमने दूसरा सिद्धांत पढ़ा है। ठीक है, आपका दूसरा सिद्धांत आपको पता होना चाहिए, जैसे हमने पढ़ा था पहला प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, अब पढ़ रहे हैं कानूनी अधिकारों का सिद्धांत। और कानूनी अधिकारों के सिद्धांत में कौन-कौन व्याख्या ज़्यादा अच्छी तरह करते हैं? बेंथम और ऑस्टिन तथा और अच्छे कानून शास्त्रियों। बेंथम के अनुसार अधिकारों का आधार केवल कानून ही है। बेंथम कहते हैं कि अधिकारों का जो आधार है वो क्या है? केवल कानून ही है। अब देखिए, जब आप ऐसी कोटेशन लिखोगे तो आपको मार्क्स क्यों नहीं मिलेंगे? जो स्वयं जो स्वयं उपयोगिता की धारणा पर आधारित होता है। बेंथम में से अधिकार और कानून को ही एक सिक्के के दो पहलू माना है। कह रहे हैं कि बेंथम कहते हैं कि अधिकारों का जो आधार है वो कानून है और उपयोगिता की धारणा पर आधारित होता है। उपयोगिता का मतलब क्या है? उसकी कोई ना कोई हमारी, हमारे लिए उसकी वो हो सकती है, सेटिस्फेक्शन हो सकता है, हमारे लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है, उसी की धारणा पर आधारित है। बेंथम ने अधिकार और कानूनों को एक ही सिक्के को दो पहलू माना है। कानूनी अधिकार सिद्धांत की तीन विशेषताएं होती हैं। अब वो तीन विशेषताएं क्या हैं तो देखते हैं। किसकी विशेषता मित्रों? आपके कानूनी अधिकारों की। कानूनी अधिकारों के सिद्धांत की तीन विशेषताएं। पहला, राज्य अधिकारों को परिभाषित करता है। राज्य जो है किसको परिभाषित करता है? अधिकारों को। अधिकारों को मान्यता प्रदान करता है राज्य, तथा अधिकार राज्य से पहले नहीं बल्कि राज्य के अधिकार का स्रोत है। अधिकार जो है राज्य से पहले नहीं है। हम ये कहते हैं राज्य से पहल, पहले अधिकार हैं तो ऐसा नहीं है, बल्कि राज्य के अधिकार का स्रोत है। राज्य वह कानूनी और संस्थागत ढांचा भी है। हम कह सकते हैं कि राज्य वह कानूनी संस्थागत ढांचा भी प्रदान करता है जो इन अधिकारों का उपभोग के लिए आवश्यक होता है। यानी कि राज्य कैसा ढांचा प्रदान करता है कि ये जो अधिकार हैं वो उन्हें यूज करें और वो उनके यूज करने के लिए ज़रूरी भी हैं, जिनसे क्या करता है भाई उसके लिए आपको मौलिक अधिकार पढ़ाते हैं, संविधान के बारे में जागरूक कराते हैं कि जब आपको पता होंगे जब ही आप, आप अपने अधिकारों का यूज कर पाएंगे अच्छी तरह से।
कानूनी सिद्धांत के अनुसार अगर देखें तो उसकी विशेषता क्या है आपकी कानूनी अधिकारों के सिद्धांत की? कानूनी अधिकारों के सिद्धांत की तीसरी आपकी विशेषता है कि कानूनी सिद्धांत के अनुसार अधिकारों की रचना जो है क्रियान्वयन। क्रियान्वयन का मतलब क्या होता है? उसे कार्य में लेना, उसे मतलब कि काम करवाते रहने की संज्ञा दे सकते हैं, उसे काम करवाने के लिए उसे लागू कर देने की संज्ञा भी क्रियान्वयन शब्द का एक उचित अर्थ होता है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पर कह रहा है कि कानूनी सिद्धांत के अनुसार अधिकारों की रचना और क्रियान्वयन राज्य करता है। कह रहे हैं कि अधिकारों की जो रचना करता है और उन्हें लागू करवाने का जो काम करता है वो राज्य करता है। अतः जब भी कानून में परिवर्तन आता है तो अधिकार में ही परिवर्तन आ जाता है। अगर मान लो कानून में हमें परि, कानून में कोई परिवर्तन करता है तो अधिकारों में ऑटोमेटिक ही परिवर्तन आ जाता है। अब देखिए, आप कानूनी अधिकारों की हम आलोचना करते हैं। यह सिद्धांत इन आधारों पर अधूरा था कि इसने यह बात स्पष्ट नहीं की कि जिन अधिकारों को सुरक्षित किया जा रहा है वे वास्तव में उचित हैं तथा न्यायपूर्ण हैं तथा इन्हें अवश्य ही मान्यता की आवश्यकता थी। यह सिद्धांत मानकर चलता है कि राज्य ने जिसे मान्यता दी है बस वही ठीक है। उदाहरण, समलैंगिक संबंध, इसे कुछ भी समय से पहले मान्यता दी है। यानी कि क्या कहना चाहता है यहाँ पर, अगर हम उसकी बात करें, देखिए तुम्हें पता होना चाहिए, मैं हमेशा कहता हूँ अपना शीर्षक मत भूलिया कर। अब यहाँ पर हमारा जो शीर्षक था वो था हमारा कानूनी अधिकारों का सिद्धांत। कानूनी अधिकारों के सिद्धांत की हम क्या कर रहे हैं, क्रिटिक कर रहे हैं, आलोचना कर रहे हैं। आलोचना में कहा जा रहा है मित्रों कि जो है यहाँ पर जो यह सिद्धांत है इन आधारों का अधूरा था कि जिनसे ये बात स्पष्ट नहीं की है कि अधिकारों को सुरक्षित नहीं किया जा रहा है, वे वास्तव में उचित हैं या न्यायपूर्ण, उन्हें आवश्यक ही मान्यता आवश्यकता ही यह सिद्धांत मानकर चलता है कि राज्य ने जिसे मान्यता दी है बस वही ठीक है। यानी कि जिसे राज्य ने केवल वो दे रखी है, हाँ रिकॉग्नाइज्ड कर रखा है कि इसे मान्यता दे दी, केवल वही ठीक है। उदाहरण के लिए समलैंगिक संबंध, यानी कि लैंगिकता के आधार पर जो रिलेशनशिप बनाते हैं, इसे कुछ ही समय पहले ही मान्यता दी गई है। समझ रहे हो कि भाई इस चीज़ को तो हमने मान्यता दे दी और वह हमने मान्यता दे दी और वो ठीक हो गई, पर वो आगे कैसे कार्य करेगी, कैसे होना चाहिए काम, तो मतलब कि उसके बारे में भी हमारा राजनीति शास्त्री जो है वो कानूनी अधिकारों का जो सिद्धांत है उसमें थोड़ा इसका वो करते हैं, आलोचना करते हैं। लास्की कहते हैं कि व्यक्ति अधिकारों का प्रयोग केवल राज्य के सदस्य के रूप में नहीं बल्कि समाज के सदस्य के रूप में भी करता है। अब देखिए वो सम, वो राज्य का सदस्य तो है ही पहले पहले, वो बल्कि समाज का भी सदस्य, समाज के सदस्य के रूप में पहले करता है कि समाज उसके आसपास का जो आवरण है वो समाज हो गया, पहले तो वहीं करेगा ना।
अतः अधिकार को केवल राज्य तक सीमित रखना व्यक्ति के व्यक्तित्व का नष्ट करना है। अगर हम ये कह दें कि अधिकारों को केवल राज्य तक सीमित कर दिया जाए, व्यक्ति को सीमित व्यक्ति तक उसे ना पहुंचाए, तो क्या होगा? व्यक्तित्व का नष्ट हो जाएगा, एक दिन पर्सनलाइजेशन पूरी तरह से बंद हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अभी थोड़ी दिक्कत चल रही है, अभी थोड़ा वेट करें। अब देखिए लास्की कहते हैं मतलब कि आपके कानूनी अधिकार जो हैं उनके बारे में कि व्यक्ति अधिकारों का प्रयोग केवल राज्य के सदस्य के रूप में नहीं बल्कि समाज के सदस्य के रूप में भी करता है। अतः अधिकारों को केवल राज्य तक सीमित रखना व्यक्ति के व्यक्तित्व को नष्ट करना है। अगर हम ये कह दें कि मतलब कि अगर व्यक्ति के अधिकार केवल राज्य तक लिमिट रखेंगे तो एक ना एक दिन वो खत्म होने, और यहीं पे वही वो बात करी गई है दोबारा कि समाज के सदस्य के रूप में भी राज्य के सदस्य जो हैं अपने अधिकारों का यूज जो है सदस्य केवल राज्य के रूप में ही नहीं करते बल्कि समाज के सदस्य के रूप में भी करते हैं। राज्य अधिकारों का निर्माण नहीं करता। यहाँ पर देखो हमने बात करी थी राज्य निर्माण नहीं करता अधिकारों का, केवल वो तो उन्हें मान्यता देता है या संरक्षित करवाता है। अब यहाँ देखिए क्योंकि भाई उन्हें जो उनका जो निर्माण करना है या नींव कहाँ से रखती है, जनता की तो एक चाहे मनसाएँ होती हैं और वो दावा बन जाती हैं, दावा हो जाता है, फिर वो अधिकार का रूप ले लेती है। राज्य अधिकारों का निर्माण नहीं करता, यह केवल उन्हें मान्यता और सुरक्षा देता है। वाइल्ड लिखते हैं कि अधिकारों का अस्तित्व रहता है, राज्य चाहे उन्हें मान्यता दे या ना दे। यदि राज्य उसकी उसके कानूनी अधिकारों का सर्वोच्च मान लिया जाए तो राज्य के विरोध में कोई अधिकार नहीं होगा, क्योंकि राज्य व्यक्ति को राज्य के खिलाफ किसी भी कानून को मान्यता नहीं दे और राज्य निरंकुश हो जाएगा। अब देखिए ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत जो है वो क्या कहता है, जरा इसे जान लेते हैं। तो देखिए ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत, इस विचारधारा का प्रचलन जर्मनी के सॉवेंगनी और पुटा, इंग्लैंड के वर्क और हेनरी मैन तथा अमेरिका के जेम्स कार्टर द्वारा किया जाता है। मतलब कि इस विचारधारा का जो प्रचलन है वो कहाँ कहाँ से हुआ है? जर्मनी के सॉविगनी और पूटा, इंग्लैंड के वर्क और हेनरी मैन तथा अमेरिका के जेम्स कार्टर द्वारा किया गया है। इन सबने एक मत होकर यह विचार दिया है कि राज्य और कानून का चरित्र ऐतिहासिक होता है और यह बात अधिकार पर भी लागू होती है, अर्थात अधिकारों का स्रोत इतिहास से जुड़ा हुआ है। इस विचार के अनुसार राज्य, कानून तथा अधिकारों, अधिकार ना तो मानव इच्छा पर आधारित होते हैं और ना ही प्रकृति की देन है, बल्कि ये ऐतिहासिक परिस्थितियों की उपज होते हैं। इस विचारधारा के अनुसार यदि कुछ अधिकारों की एक परंपरा चली आ रही है और यदि कुछ ऐसी या यदि कुछ ऐसे अधिकार हैं जिनके उपभोग से लोग आदी हो गए हैं तो लोग यह मानने लग जाते हैं कि यह अधिकार उन्हें चाहिए ही। काफ़ी अच्छी बात करी गई है कि ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत में हमने क्या क्या चीज़ के बारे में जाना। पहले तो थोड़ा सा हम यहाँ देखते हैं कि आपने अभी देखा था कि जो आपके व्यक्ति थे इंग्लैंड के और अमेरिका के और जर्मनी के, इंग्लैंड के हेनरी और जेम्स कार्टर अमेरिका के, इन्होंने एकमत होकर ये मत दिया है कि कानून का चरित्र ऐतिहासिक होता है। कानून का चरित्र कैसा होता है? ऐतिहासिक। वो परंपराओं को थोड़ा हम कह सकते हैं उनका यूज कर लेता है कभी कभी। यह बात अधिकार पर भी लागू होती है, अर्थात अधिकारों का स्रोत जो है इतिहास से जुड़ा होता है, क्योंकि इतिहास में किस व्यक्ति का जो है अधिकार मिला है या नहीं मिला, मिला है तो वो किस प्रकार से मिला है, मिल गया तो वो उसमें कहाँ समस्या आई, उसका भी तो स्टडी कहीं ना कहीं है, हम करते हैं जो पॉलिटिकल साइंस के अंदर। इस विचार के अनुसार राज्य, कानून तथा अधिकार ना तो मानव इच्छा पर आधारित होते हैं और ना ही प्राकृतिक की देन है, और बल्कि ऐतिहासिक परिस्थितियों की उपज होते हैं। मतलब ऐतिहासिक परिस्थितियों की उपज का मतलब क्या है? जो हमने अपने हिस्टोरी में या हम कहते हैं हिस्टोरिकल रूप से अपनी स्थिति को आगे बढ़ाने के लिए जो कर, कर्म करे हैं उन्हीं के अनुसार मानव इच्छा पर आधारित होते हैं आपके अधिकार। अब यहाँ देखिए इस विचारधारा के अनुसार, या कौन सी विचारधारा, मतलब कि वही ऐतिहासिक विचारधारा जो क्या है राजनीति, वो आपके अधिकारों के सिद्धांत में ऐतिहासिक सिद्धांत की विचारधारा। यदि अधिकारों की एक परंपरा चली आ रही है, यदि कुछ ऐसे अधिकार हैं जिनका उपभोग के लोग आदी हो गए हैं, तो लोग यह मानने लगते हैं कि उन्हें यह अधिकार देना ही चाहिए। अन्य शब्दों में प्रथा ही कानून का रूप है और इस विचारधारा के अनुसार अधिकार वे हैं जिन जिनके लंबे समय से चली आ रही प्रथा है। मतलब कि कहना चाह रहे हैं कि अन्य शब्दों में अगर कहें प्रथा ही कानून का रूप है। प्रथा का मतलब क्या होता है? जो लंबे समय से चली आ रहा है, अरे ये तो हमारी प्रथा है कि हमारे बच्चे जो हैं वो मतलब कि मुँह करके रहेंगे माँ बाप के सामने, मतलब कि सामना नहीं करेंगे उनका या हाथ नहीं उठाएँगे। तो ये उनकी प्रथाएँ बनी पड़ी हैं कि मतलब कि जो है माँ बाप के जैसे कपड़े या मतलब कि माँ बाप जैसे कपड़े पहनते हैं वैसे ही बच्चे पहने, तो ये उनकी प्रथा है कि संस्कार हम कह सकते हैं कि कहाँ से सीखेंगे वरना। पर यहाँ पर कहा गया है कि प्रथा से ही कानून का रूप बना है। इस विचारधारा के अनुसार अधिकार वे हैं जिनके लंबे समय से चली आ रही प्रथा है। अब इसकी आलोचना किस है, इसे भी अध्ययन कर लेते हैं। इसकी आलोचना को करते हुए देखो, इसकी बुराई करते हुए कह रहे हैं समर्थ, इसके बुराई करता किसकी बुराई कर रहे हैं मित्रों? ऐतिहासिक सिद्धांत जो अधिकारों का सिद्धांत है। आलोचक कहते हैं कि यह प्रथा समर्थकों समर्थन होने के कारण यह किसी व्यक्ति को गुलाम रखने, बहुविवाह करने, रंग भेद बरतने आदि का अधिकार दिया जा सकता है। यहाँ पर कह रहे हैं कि किसी व्यक्ति को गुलाम रखने, बहुवादी, बहुविवाह करने, रंग भेद बरतने आदि का अधिकार दिया जा सकता है। देखो, आलोचक कहते हैं कि मतलब कि अगर तुम जो है इस वाले अधिकार के सिद्धांत को फॉलो करोगे तो तुम क्या है, तुम्हें गुलाम रखा जाए, गुलाम तुम इतिहास में रहे तो रहो। अब दोबारा बहु विवाह का मतलब क्या है, मतलब कि जो बाल विवाह हो जाता है और मतलब कि बाल विवाह होने के बाद भी आप जो एक पत्नी के अलावा कितने सारे मतलब कि व्यक्ति अपने विवाह कर लेते हैं, तो उस संदर्भ में यहाँ पे कहना चाह रहा है कि एक विवाह के अलावा बहुत सारे विवाह जब कर लिए जाते हैं, बहु विवाह, रंग भेद बरतने आदि का अधिकार दिया जा सकता है। एंड रंग भेद बरतना, रंग भेद का मतलब जो भी उसे आवरण मिला है बच्चे को जन्म के साथ, वो उस आवरण में अच्छी तरह रह सकता है। अन्य आलोचना इस आधार पर की जाती है कि बुनियादी अधिकार प्राप्त करने के लिए हम प्रथाओं के समाप्त होने का इंतजार करना होगा। यदि हम सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाए तो यदि इस सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाए तो प्रगतिवाद, प्रगतिवादी सुधार और सामाजिक न्याय पर विराम लग जाएगा। यहाँ पर कह रहा है कि यदि इस सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाता है तो क्या हो जाएगा, प्रगतिवाद, क्योंकि जो आगे बढ़ने वाला जो सुधार है वो तो हो नहीं पाएगा, हम तो ऐतिहासिक में ही चलते रहेंगे हमेशा, हम अपनी प्रथाओं में ही बंधे रहेंगे, वो सामाजिक न्याय पर विराम लग जाएगा, सोशल जस्टिस जिसे आप कहते हो। अगला है दोस्तों आपका नैतिक अधिकारों या आदर्शात्मक अधिकारों का सिद्धांत। देखिए, इस विचारधारा के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपना विवेक होता है, व्यक्ति को व्यक्ति का व्यक्तित्व तथा अधिकार विकसित करने की आवश्यकता वह परिवेश प्रस्तुत करता है जो अपने नैतिक उत्थान की यात्रा में सहायता देता है।
यहाँ पर बात करी गई है, इस विचारधारा के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को कहते हैं कि मतलब कि प्रत्येक व्यक्ति के पास अपना माइंड होता है, प्रत्येक व्यक्ति के पास अपना दिमाग होता है, और जब वो दिमाग से अपने जो व्यक्ति है वो अपने व्यक्तित्व तथा अधिकारों को विकसित करने के लिए जो भी उसकी ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें हैं उनको जब प्रस्तुत करता है तो क्या होता है, नैतिक उत्थान की यात्रा शुरू हो जाती है उसकी। मतलब कि अब उसका मोरल्टी का विकास होने वाला है, संस्कार होने वाले हैं, कर्तव्य नाम की चीज़ें आ जाएंगी उस व्यक्ति के अंदर। नैतिक सिद्धांत अपने अधिकारों की अवधारणा का आधार ने, नैतिकताओं को बनाता है। इसकी आलोचना में कहा जाता है कि नैतिक अधिकार सार्वभौम की अपेक्षा संदर्भिक हैं, क्योंकि वे उन लोगों तक सीमित रहते हैं जो नैतिकता के एक सामान्य कानून को ही मानते हैं। यहाँ पर देखिए क्या कहते हैं कि नैतिक अधिकार जो है सार्वभौम की अपेक्षा केवल संदर्भिक हैं, मतलब कि जो है हम कह सकते हैं कि सभी रूप से सभी के लिए नहीं है, परंतु एक कहीं ना कहीं वो लिमिटेड है, वो एक नैतिक का नैतिक नॉर्मल ही कानून है जो सबके लिए होते हैं, वो ही होते हैं। अगला है आपका अधिकारों की समाज कल्याण संबंधी धारणा या अधिकारों की समाज कल्याण संबंधी सिद्धांत। अधिकारों का समाज कल्याण कल्याण संबंधी सिद्धांत जो है वो क्या है? इस सिद्धांत का विकास सकारात्मक उदारवादियों ने अपने कल्याणकारी राज्य के सुझाव का समर्थन करने के लिए किया है। यानी कि जो विचारक हैं उदारवादी, उन्होंने अपने राज्यों को कल्याणकारी बनाने के लिए ये विचार रखा था या ये विचार अपनाया था, और ये विचार जो है, इस विचार का जो सुझाव है वो इन्होंने दिया समर्थन के लिए किया। इस सिद्धांत की वैचारिक लास्की, बार्कर, टी एच ग्रीन आदि हैं। मतलब इस सिद्धांत के विचारक कौन है, किस सिद्धांत के भाई? अधिकारों का समाज कल्याण संबंधी विच-, विचारधारा या अधिकारों का समाज कल्याण संबंधी सिद्धांत। इस सिद्धांत का विकास सकारात्मक उदारवादियों ने अपने कल्याणकारी राज्य के सुझाव का समर्थन करने के लिए किया है। इस सिद्धांत के विचारक लास्की हैं, वार्कर हैं, टी एच ग्रीन आदि हैं। लास्की के अनुसार क्या है हमारा? लास्की कहते हैं, लास्की ने अपनी पुस्तक में अ ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स अधिकारों की अवधारणा का वर्णन किया है। व्यक्ति के अधिकार सामुदायिक हित में होने चाहिए, मतलब कि सामुदायिक हित में, मतलब कि उसका पर्सनली हित हो ना हो उससे। कोई भी व्यक्ति समाज की कल्पना के लिए जो कार्य करता है उसी के संदर्भ में वह अधिकारों का दावा कर सकता है।
अधिकारों की स्थापना सामाजिक कल्याण की एक शर्त है, इसी आधार पर अधिकारों को मान्यता प्राप्त होती है। कह रहे हैं कि अधिकार जो है, अधिकारों की अगर स्थापना करनी है तो सामाजिक कल्याण की एक शर्त है कि हमें समाज का कल्याण करना है, एक शर्त करो और उसी का जो आधार होगी वही आपकी मान्यता मिल जाएगी फिर अधिकार को आप जब उसकी डिमांड करोगे। लास्की के अनुसार राज्य के लिए संपत्ति के अधिकार को मर्यादित करना भी आवश्यक है। अगला है आपका अधिकारों की समकालीन उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत। अधिकारों का समकालीन उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत, इस सिद्धांत का नेतृत्व John Roos, John Rawls, Robert Nozick ने किया है। नोजिक अपने मत में कहते हैं कि अधिकार व्यक्ति के होते हैं और कोई भी अन्य व्यक्ति समूह इन अधिकारों को छू नहीं सकता। कह रहे हैं कि अधिकार जो होते हैं व्यक्ति के होते हैं, राज्य के ऊपर, राज्य का इस पर कोई हस्तक्षेप नहीं है। अधिकार जो है व्यक्ति के लिए होते हैं और कोई भी अन्य व्यक्ति या समूह इन अधिकारों को छू नहीं सकता। रॉबर्ट नोजिक पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थन करते हैं और संपत्ति के अधिकार को विशेष अधिकार मानते हैं, यानी कि किस जितनी प्रॉपर्टी रखनी है रखिए, जितना पैसा रखना है रखिए, उसको ही विशेष अधिकार मानते हैं। परंतु हम समानता का मतलब किसे समझते हैं? समानता का मतलब हम देखते हैं, पढ़ते होंगे कि विशेष अधिकारों का अभाव होना चाहिए, पर यहाँ पर तो विशेष अधिकार है, इसलिए इसे हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। क्योंकि सभी देशों की अलग अलग प्रणालियाँ हैं, शासन प्रणालियाँ, उसमें कैसी पद्धति यूज होती है, किसी में कैसी पद्धति यूज होती है, डिपेंड करता है वो देश विकासशील है, विकसित देश है। इनके अनुसार व्यक्ति खुद को, खुद का और अपनी प्रतिभाओं का संपत्ति का स्वामी होता है और उसे उनकी चाह जो उपयोग करने की पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए। समाज की भलाई में भी इन अधिकारों पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए। जॉन्स रोल ने, जॉन्स रॉल्स ने अधिकारों और न्याय का प्रयोग एक दूसरे के पर्याय पर्यायवाची के रूप में किया है। अधिकार और न्याय जो हैं अपने आप में इन दोनों का जो प्रयोग करा है वो एक दूसरे के पर्यायवाची के रूप में ही किया है। अब इनके अनुसार सभी अधिकार जो है न्याय से जन्म लेते हैं। कह रहे हैं कि मतलब कि जो सभी अधिकार जो हैं वो न्याय से ही जन्म लेते हैं, अगर न्याय होगा तभी अधिकार होंगे तथा न्याय के लिए ही अधिकार दिए जाते हैं। न्याय करने के लिए ही व्यक्ति के साथ न्याय हो, अन्याय ना हो जाए, इसलिए ही व्यक्ति को अधिकार दिए जाते हैं तथा न्याय के लिए ही अधिकार छीने जा सकते हैं। मतलब कि जब अगर कि मान लो उसका कोई व्यक्ति है, उसका तो उससे ज़्यादा दंगा बढ़ रहा है, तो वो क्या हो रहा है, वो एक प्रकार की हिंसा हो रही है, तो उसमें उस परिस्थिति में क्या होगा, व्यक्ति को व्यक्ति के अधिकार छीन लिए जा सकते हैं।
अगला आपका पॉइंट है मित्रों, आपका अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत। क्या जी? अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत, इसे समझिए। मार्क्सवादियों ने अधिकारों की कोई कई अलग अलग धारणाएँ या अवधारणाएँ प्रतिपादित नहीं करी हैं। मार्क्सवादियों के अनुसार जो अधिकारों का सिद्धांत है वो क्या है, जरा इसे बहुत अच्छी तरह समझना। आप एग्जाम में आने की संभावना रहती है कि टिप्पणी आ जाएगी, अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत जो है उस पर टिप्पणी कीजिए। आठ या सात नंबर का आता है क्वेश्चन। देखिए, मार्क्सवादियों ने अधिकारों की कई अलग अलग अवधारणाएँ प्रतिपादित नहीं की हैं, लेकिन अधिकारों की उदारवादी अवधारणा की जबरदस्त आलोचना की है। मार्क्सवादी लोग हमेशा, तुम्हें पता ही होगा, ये उदारवादी या हम कहें यूँ पूंजीवादी लोगों की हमेशा विरोध में रहते हैं। ये मार्क्सवादी लोग ये मानते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था एक शोषण की व्यवस्था है, तो उनके अनुसार जो अधिकार हैं वो क्या है, वो इसी चीज़ का ही हम अध्ययन कर रहे हैं। कार्ल मार्क्स का मत था कि आर्थिक समानता राजनीतिक असमानता का जन को जन्म देती है। कह रहे हैं कि अगर हमारे पास जो है पैसे के मामले में हम कमज़ोर हैं या थोड़े पीछे हैं या और के बराबर नहीं है, जिसके कारण क्या हो जाएगा, राजनीतिक असमानता भी आ जाएगी। हम कभी भी पॉलिटिक्स के अंदर भी समान रूप से नहीं वो कर सकते अगर हम ऐसा करेंगे तो। कार्ल मार्क्स का मत था कि आर्थिक असमानता आर्थिक असमानता राजनीतिक असमानता को जन्म देती है और संविधान में प्रस्तुत उदारवादी अधिकारों को निरर्थक बना देती है। कार्ल मार्क्स के अनुसार उदारवादी धारणा की आलोचना। कार्ल मार्क्स के अनुसार उदारवादी विचारधारा के अधिकार तभी मान्य हैं जब वह वास्तविक रूप से धारण कर लेते हैं। अधिकार यदि उदारवादियों के अनुसार जीवन की स्वतंत्रता है तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जीवन का उत्तम परिस्थिति होना भी आवश्यक है और आवश्यक है। यहाँ पर कार्ल वो मार्क्सवादियों के अनुसार आप अधिकारों का सिद्धांत पढ़ रहे हो, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। यहाँ पर उदाहरण पढ़ रहे हो कि यदि उदारवादियों के अनुसार जीवन की स्वतंत्रता है, जीव कह रहे हैं कि अगर उदारवादी जो लोग हैं उनके अनुसार जीवन की स्वतंत्रता है तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जीवन का उत्तम परिस्थिति भी होनी चाहिए। जीवन मतलब किस प्रकार से बेहतर हो सकता है वो भी तो एक आवश्यक है। कार्ल मार्क्स उदारवादी विचारधारा की आलोचना में कहते हैं कि उदारवादी व्यवस्था में प्रत्येक अधिकार सामान्यतः असमानता का अधिकार है। कह रहे हैं कि कार्ल मार्क्स उदारवादियों की विचारधारा की आलोचना में कहते हैं कार्ल मार्क्स की उदारवादी व्यवस्था में प्रत्येक अधिकार, चाहे वो कोई सा भी अधिकार हो, वो सामान्यतः असमानता का अधिकार है। राज्य द्वारा संवैधानिक ढांचे से किए गए। अब यहाँ पे समझिए जरा, यहाँ पर कहना चाह रहा है कि राज्य ने जो कॉन्स्टिट्यूशनल ढंग से कोई इम्प्रूवमेंट करा है या कोई तरीका अपनाया है जिससे हम कहें कि मार्क्सवादी विचारधारा के जो अधिकार हैं वो अप्लाई हो चुके हैं।
यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर थे तीसरे पॉइंट पे, अपने तीसरे पे ये रहा, राज्य द्वारा संवैधानिक ढांचे से दिए गए अधिकार कभी भी वास्तविक अधिकार नहीं बन सकते, क्योंकि वे अपने वास्तविक अस्तित्व के लिए समाज के आर्थिक संरचना और सांस्कृतिक विकास पर निर्भर हैं। कह रहा है यहाँ पर कि अधिकार जो है कभी भी वास्तविक अधिकार नहीं बन सकते, रियल अधिकार नहीं बन सकते, क्योंकि वे अपने वास्तविक अस्तित्व के लिए समाज के आर्थिक संरचना और सांस्कृतिक विकास पर निर्भर हैं। तो हमने जाना मित्रों के अधिकार होते क्या हैं, अधिकारों का जो हमारा अधिकारों के जो सिद्धांत हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, जिसमें हमने पहला पढ़ा था आपका प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, दूसरा हमने पढ़ा था कानूनी अधिकारों का सिद्धांत, तीसरा आपने पढ़ा था ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत। इस प्रकार से आपने काफ़ी सारे सिद्धांतों का अध्ययन करा। मैं आपको एक बार सारी लिस्ट दोबारा दिखा देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। हाँ देखिए, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, कानूनी अधिकारों का सिद्धांत, ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत, नैतिक अधिकारों का। अब यहाँ पे अगर हम थोड़ा-थोड़ा सबको समझने का प्रयास करें तो देखिए, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, इसके अंदर तुमने जाना था कि मतलब कि प्रकृति के अंदर जो है व्यक्ति को अधिकार मिलने चाहिए, प्रकृति को लेकर कि जन्मजात अधिकार व्यक्ति के पास होते हैं। कानूनी अधिकार के अंदर आपने जाना था कि मतलब कि मनुष्य को सभी कानून के नज़रों में जो है न्याय जो है अधिकार के परिपूर्ण या हम कह सकते हैं एक दूसरे के पूरक की परिस्थिति में होना चाहिए। ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत का मतलब क्या है, ऐसे अधिकार होते हैं जो हमने इतिहास से प्रेरणा लेकर ग्रहण करे होते हैं। ऐसे अधिकार हैं जो मतलब कि आधुन-, आधुनिकता का बिल्कुल बोध नहीं कराते, हमें इतिहास में ले जाते हैं, वो ऐतिहासिक अधिकारों का सिद्धांत है। नैतिक अधिकारों का या आदर्शात्मक अधिकारों का सिद्धांत के अंदर क्या होता है कि जो हमें मोरल्टी पे ध्यान देते हैं, जो हमारे दायित्व को निभाने की बात करते हैं। हमने बात कर रहा था नैतिक और अधिकार, अधिकार में अंतर भी होता है फिर कि भाई अधिकार वो होते हैं जो हमें मान लो फॉर एग्जांपल कि मतलब कि कानून का अधिकार किसी व्यक्ति को दे रखा है, पर वो उसे काम कानून का अधिकार को अप्लाई कर रहा है पर दूसरा व्यक्ति उसे रोक रहा है, तो वो क्या है कि एक तरफ वो काम ये करना चाहता है, एक तरफ वो रोक रहा है। यहाँ पर देखिए अगला है अधिकारों का समाज कल्याण संबंधी धारणा। इसका तो मतलब समझ गए होंगे, ऐसे अधिकार जिससे समाज का कल्याण हो सके, ऐसे अधिकारों के बारे में चर्चा करी। समाज का कल्याण काफ़ी सारे से होता है, समाज अधिक जो मन व्यक्ति है वो समाज में रहता है, समाज विभिन्न समुदायों से मिलकर बना है। समकालीन उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत, इसका मतलब क्या था कि आधुनिक उदारवादी जो हैं लोग वो क्या मानते हैं व्यक्तिवादी सिद्धांत के पर्पज से, वो कहते हैं कि मतलब कि ये जो व्यवस्था है या ये जो अधिकार हैं ये ऐसे अधिकार होते हैं जो हमें केवल खुले रूप से अपनी आज़ादी या पर्सनल हित का थोड़ा बहुत हम इंटरफेयर इसमें कह सकते हैं। अधिकारों का मार्क्सवादी सिद्धांत, ये जो है अपने आपके उदारवादी लोगों की विचारधारा का विरोध करते हुए कहते हैं कि मतलब जो आपकी वर्तमान अधिकार हैं या हम कह दें कि मतलब कि जो शोषण वाली जो व्यवस्था है, जहाँ पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर अधिकार होते हैं, राज्य बिल्कुल हस्तक्षेप नहीं करता अधिकारों के अंदर, तो वो चीज़ गलत है। ठीक है मित्रों, तो हम मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।